आज हेरम्ब संकष्टी चतुर्थी है। ये पर्व हर वर्ष भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। इस शुभ अवसर पर विधि विधान से भगवान गणेश की पूजा उपासना की जा रही है। साथ ही उनके निमित्त व्रत उपवास भी रखा जा रहा है। धार्मिक मान्यता है कि भगवान गणेश की पूजा करने से घर में सुख, समृद्धि और खुशहाली का आगमन होता है। साथ ही आय और सौभाग्य में वृद्धि होती है। आइए हेरम्ब संकष्टी चतुर्थी की तिथि, पूजा विधि और चंद्र दर्शन समय जानते हैं। तिथि और मुहूर्त ज्योतिषियों की माने तो संकष्टी चतुर्थी 3 सितंबर को संध्या काल में छह बजकर चौबीस मिनट पर समाप्त होगी। सनातन धर्म में उदया तिथि मान है, अतः तीन सितंबर को हेरम्ब संकष्टी चतुर्थी मनाई जा रही है। हेरम्ब संकष्टी चतुर्थी पर चंद्र दर्शन का समय संध्याकाल शून्य आठ बजकर सत्तावन मिनट है। पूजा विधि संकष्टी चतुर्थी पर गंगाजल युक्त पानी से स्नान करें। इस समय आचमन कर अपने आप को शुद्ध करें और पीले रंग के वस्त्र धारण करें। अब सबसे पहले भगवान भास्कर को जल का अर्घ्य दें। इसके बाद निम्न मंत्र का उच्चारण कर गणपति जी का आह्वान करें। वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि समप्रभा निर्विघ्न कुरु में देव शुभ कार्येषु सर्वदा। अब फल, फूल, धूप, दीप, दूर्वा, चंदन आदि से भगवान गणेश की विधि पूर्वक पूजा करें। भगवान गणेश को पीला पुष्प, दूर्वा और मोदक अति प्रिय है, अतः पूजा में उन्हें पीले पुष्प, दूर्वा और मोदक अवश्य भेंट करें। पूजा के समय गणेश चालीसा का पाठ और मंत्र जाप अवश्य करें। अंत में आरती और प्रदक्षिणा कर भगवान गणेश से सुख, शांति और धन प्राप्ति की कामना करें। दिन भर उपवास रखें। शाम में आरती अर्चना के बाद फलाहार करें।